दो दो बार भारत के प्रधानमंत्री के कुर्सी पर बैठने वाला वो शख्स जब अपने मुफलसी के दौर में पहुंचा, उम्र के आखिरी पड़ाव पर पहुंचा, चौरानवे साल की उम्र में, उस व्यक्ति के पास किराए के घर में रहने के सिवा कुछ नहीं था। कुछ महीनों के बाद तो आलम यह हुआ कि उसे किराया देने तक के पैसे नहीं थे। मकान मालिक ने उसे घर से निकालने का फैसला किया और घर से निकाल दिया। चौरानवे साल के जिस बुजुर्ग की तस्वीर जो निकल के सामने आई, उसे देखकर पड़ोसियों को दया आ गई। वो बार बार मकान मालिक के सामने विनती करता रहा कि मुझे कुछ वक्त का मोहलत दीजिए, मैं आपके किराए के पैसे लौटा दूंगा। बेहद ही साधारण सा दिखने वाला वो शख्स, जिसके पास एक पुरानी बिछावन, कुछ पुराने बर्तन, छोटा सा एक छोटी बाल्टी, मग और बेहद साधारण सामान, मामूली से सामान, जिससे एक व्यक्ति का गुजारा बामुश्किल हो पाता हो। पड़ोसियों को इस वृद्ध व्यक्ति को देखकर दया आई और उन्होंने मकान मालिक से रिक्वेस्ट की कि इन्हें कुछ मोहलत दे दिया जाए। पड़ोसियों के आग्रह पर मकान मालिक मान गया। सड़क पर बिखरे हुए बर्तनों को समेटकर जब चौरानवे साल के gulzarilal nanda अपने घर जा रहे थे, उस वक्त एक पत्रकार की नजर इस पूरे घटनाक्रम पर टिकी। उसने कई सारी तस्वीरें ली और इसे अखबार में एक खबर प्रकाशित करने के उद्देश्य से निकल पड़ा दफ्तर। उसने नहीं सोचा था कि जिस व्यक्ति के बारे में वो खबर लिखेगा वो शख्स कौन है। उसे तो बस इतना ही पता था कि एक जालिम मकान मालिक किराया नहीं देने के एवज में एक वृद्ध असहाय मजबूर किराएदार को घर से निकालकर बाहर फेंक दिया। उसने ऑलमोस्ट ये खबर लिख भी ली थी, लेकिन जब ये खबर लेके वो अपने संपादक के पास पहुंचे, वो तस्वीरें दिखाई, संपादक अपनी कुर्सी छोड़कर खड़े हो गए। तस्वीर देखते ही वो चौंक गए। पत्रकार से पूछे, जो रिपोर्टर उस समय वो खबर कैद करके अपने कैमरे में ले गए थे, क्या तुम जानते हो कि ये शख्स कौन है? उस फोटोग्राफर पत्रकार ने कहा कि नहीं, मैं नहीं जानता कि ये कौन है, मैं तो बस वही देखा हूं जो आपको बता रहा हूं कि किराएदार ने किराया नहीं दिया, इसलिए मकान मालिक ने घर से निकाल दिया, और इस उम्र में कहाँ जाए।
उस अखबार के संपादक ने अगले दिन अखबार में जो खबर छापी, उसके बाद उस पत्रकार के साथ साथ पूरे अखबार के साथ पूरे देश के लोग हिल गए। वो शख्स थे भारत के दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री gulzarilal nanda। gulzarilal nanda की एक कहानी थी कि उस वक्त उस कहानी के पीछे दिल्ली की सल्तनत में मौजूद लोग हिल गए थे। पड़ोसियों को भी नहीं पता था कि आखिर ये कौन है। अगले कुछ दिनों के बाद अखबार की खबर के बाद दिल्ली से पूरा अधिकारियों की फौज, मंत्रियों की कतार, वीआईपी गाड़ियां पहुंची कि आप चलिए सरकारी सुविधा का लाभ उठाइए, इस तरीके से बेबसी में आपका जीवन यापन नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि पूरी उम्र तो गुजार दिया सादगी से, अब अंतिम क्षण में क्या करूंगा इन तमाम सुख सुविधाओं का लाभ लेकर। उन्होंने आजीवन उसी घर में, किराए के घर में रहना मुनासिब समझा। ऐसे सादगी के मिसाल स्वतंत्रता सेनानी गुलजारीलाल की एक कहानी। भारतीय राजनीतिक gulzarilal nanda का जन्म सियालकोट, अब पाकिस्तान पंजाब में है, जहां चार जुलाई उन चार जुलाई अठारह सौ अंठानवे को हुआ था। इनके पिता का नाम बुलाकी राम नंदा तथा माता का नाम ईश्वर देवी नंदा था। नेहरू जी के निधन के बाद कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में इनका प्रथम कार्यकाल 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक रहा, जबकि लाल बहादुर शास्त्री के निधन के बाद इनका दूसरा कार्यकाल 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक रहा। आपको बता देते हैं कि इनके जीवन के कुछ महत्वपूर्ण कहानियों में क्या कुछ है जो आपको व्यथित कर देगी, जिसे सुनकर आप भावुक हो जाएंगे। करीब चौरानवे साल की उम्र में किराए के मकान में पुराने फटे हुए बिस्तर, कुछ बर्तन, प्लास्टिक की बाल्टी और एक मग आदि जैसे जरूरत के सामानों के साथ सड़क पे पड़े हुए यह शख्स थे, जो किराया नहीं देने के एवज में मकान मालिक के द्वारा निकाल दिया गया था। उसी दौरान रास्ते से गुजर रहे एक पत्रकार को यह नज़ारा दिखा, जिन्होंने इसे अपने अखबार में छापने का मन बनाया। उन्होंने सोचा था कि मकान मालिक के क्रूर रवैये के वजह से एक अखबार में खबर छापूंगा, और ये घटनाक्रम तब निकल के सामने आया। इस घटनाक्रम की जिक्र करना बेहद जरूरी है कि अखबार में छापने के लिए पत्रकार ने शीर्षक सोचा कि क्रूर मकान मालिक बूढ़े को पैसे के लिए किराए के घर से बाहर निकाल देता है। फिर उसने किराएदार के घर की कुछ फोटो भी ले ली। ये खबर लेकर जब वो अपने दफ्तर पहुंचा और घटना के बारे में अखबार के संपादक जो उस वक्त के मालिक थे उनको फोटो दिखाया तो वो हैरान हो गया। उसके बाद अगले दिन अखबार में खबर छपी। शीर्षक था उस अखबार के शीर्षक का, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री gulzarilal nanda एक दयनीय जीवन में जी रहे हैं। न्यूज में आगे लिखा था कि कैसे पूर्व प्रधानमंत्री किराया नहीं दे पा रहे थे और कैसे उन्हें मकान मालिक घर से बाहर निकाल दिया था। ये भी टिप्पणी की दी गई थी कि एक व्यक्ति जो दो बार पूर्व प्रधानमंत्री रह चुका है, लंबे समय तक केंद्रीय मंत्री रहा, उसके पास अपना घर खुद का नहीं है। इस खबर के दूसरे दिन ही वर्तमान प्रधानमंत्री, मंत्री और अधिकारियों के वाहनों के काफिले के साथ उनके घर पहुंचे। इतने वाहन और वीआईपी वाहनों की कतार देखकर मकान मालिक भौचक्का रह गया। उसे पता चला कि मैंने जिसे किराए पर रखा है वो कोई साधारण व्यक्ति नहीं, बल्कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री gulzarilal nanda थे। तो वह अपने दुर्व्यवहार पर बहुत शर्मिंदा हुआ और इनसे माफी मांगने चल दिया। बाद में सरकारी मुलाजिमों ने कहा कि साहब आप चलिए सरकारी आवास और बाकी सुविधा लीजिए, लेकिन gulzarilal nanda ने यह कहते हुए ठुकरा दिया कि अब बुढ़ापे में क्या करूंगा। gulzarilal nanda अंतिम सांस तक सामान्य नागरिक की तरह एक सच्चे गांधीवादी बनकर रहे। उन्नीस सौ संतानवे में अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्हें भारत रत्न देने की पेशकश की और उन्हें भारत रत्न दिया गया। gulzarilal nanda एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्हें पाँच सौ रुपये प्रति माह जो है वो स्वतंत्रता सेनानियों के लिए जो पेंशन मिलता था वो मिलता था। गुलजारी लाल उससे भी लेने से इनकार कर चुके थे कि मैं स्वतंत्रता सेनानी इसलिए नहीं था, मैं स्वतंत्रता की लड़ाई में इसलिए नहीं कूदा था कि मुझे भत्ता दिया जाए, बल्कि मैं इसलिए आया था कि मैं देश की सेवा कर सकूं। लेकिन दोस्तों के समझाने के बाद अंत में गुलजारी लाल को वो भत्ता लेना पड़ा जिससे कि उनके किराया और उनके जीवन यापन कट सके। सोचिए, ऐसे एक महान राजनेता जो कई बार केंद्र में केंद्रीय मंत्री तक रहे, भारत के दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री रहे, उनके जीवन में किस तरीके से मुफलसी के दौर दिखाई दिए। और आज के राजनेता हैं, सियासत की पाठशाला में उनकी एंट्री, दाखिला ही बड़े-बड़े लग्जरियस गाड़ी, महंगे आभूषण, वस्त्रों के माध्यम से होता है। कहा जाता है कि आज के नेता अगर चमक धमक नहीं दिखाएंगे तो सियासत में ना कोई कुर्सी देगा और ना ही पार्टी का झंडा ही उठाने देगा। लेकिन एक वक्त था जहां gulzarilal nanda जैसे नेता भी हुआ करते थे, जो देश के सर्वोच्च कुर्सी पर बैठने के बावजूद भी एक साधारण सा जीवन जीते हुए दुनिया में गुमनाम हो गए थे।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.